नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ प्रेरणा मिश्रा। सुबह के 10 बज गए, वक्त तो चला अब तक की तमाम बड़ी खबरें आप तक पहुंचाने का। शुरुआत करेंगे गणेश विसर्जन को लेकर पुलिस अलर्ट है। जुलूस के दौरान ट्रैफिक डाइवर्टेड रहेगा। भोपाल में 6 घाटों पर विसर्जन की तैयारी की गई है। उज्जैन के घाटों पर विसर्जन की तैयारी पूरी है। अधिकारियों ने विसर्जन स्थलों का निरीक्षण किया है। संवेदनशील इलाकों में ड्रोन से निगरानी रखी जाएगी। घाटों पर गोताखोर और तैराक दल की तैनाती भी की जाएगी। तो सुरक्षा के लिहाज से ये व्यवस्थाएं की गई हैं। राजधानी भोपाल की अगर हम बात करें, यहाँ पर 6 घाट ऐसे हैं जहां पर विसर्जन की तैयारी प्रशासन की ओर से की गई है। इसी कड़ी में इंदौर में भी आज विशेष तैयारियां हैं। तालाब के आसपास पुलिस बल की भी अतिरिक्त आज तैनाती की जाएगी। इसी के साथ गोताखोरों की तैनाती भी वहां पर की जाएगी। किसी तरह का कोई हादसा ना हो विसर्जन के दौरान, इसकी खास निगरानी प्रशासन की ओर से रखी जा रही है। यही कारण है कि आज घाटों पर तैराक दल, गोताखोरों की तैनाती है। वार्ड और जोन स्तर पर कुंड भी बनाए गए हैं आज। तो आज विशेष तैयारियां बप्पा के विसर्जन की। तो आज बप्पा के विसर्जन की विशेष तैयारियां हैं। रतलाम की अगर हम बात करें, यहां पर गणेश विसर्जन की तैयारी पूरी है। नगर निगम की ओर से तैयारी पूरी कर ली गई है। तालाब में प्रतिमा विसर्जन प्रतिबंधित रहेगा। हनुमान ताल और झाली तालाब में तख्ती लगाई गई है। झाली तालाब पर वाहन खड़े किए हैं। निगम की वाहनों की मदद से विसर्जन कर सकेंगे। शहर में सुरक्षा को देखते हुए पुलिस की भी तैनाती विशेष रूप से यहां की गई है। तो पूरे मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें, राजधानी भोपाल और इंदौर में आज विशेष तैयारियां, इसी कड़ी में रतलाम में भी आज खास तैयारियां की गई हैं।
प्रतिवर्षानुसार इस वर्ष भी नगर निगम 3 स्थानों पे गणेश विसर्जन का कार्यक्रम रखा गया है। झाली तालाब, हनुमान ताल और गढ़ कैलाश में। यहाँ पे जो भी गणेश स्थापित कर रखे हैं वो मूर्तियाँ लेके आएंगे और यहाँ पे हमारे तखत लगे रहेंगे। यहाँ पूजा पाठ करके वो यहाँ पे विसर्जित कर देंगे। उस मूर्तियों को हम ले जाके बंजली सिजावता बाईपास पर एक तालाब है, वहाँ पे प्रतिवर्षानुसार इस वर्ष भी फिर नगर निगम के वाहन से वहाँ विसर्जन का कार्यक्रम किया जाएगा।
आज गणेश विसर्जन है और तैयारियां जो हैं वो नगर निगम ने किस तरीके से की है वो हमको दिखाते हैं और किस तरीके से जो पुलिस की तैयारी है वो भी हमको दिखाते हैं। रतलाम का कालिका माता प्राचीन जो तालाब है यहाँ पर जो है तखत रख दिए गए हैं और किस तरीके से जब यहाँ पर गणेश जी की प्रतिमाएं यहाँ पर आएगी तो उनको जो है तालाब में विसर्जित नहीं करने दिया जाएगा, बल्कि जो यहाँ पर बाहर कि जिस तरीके से तखत रखे हुए हैं इन पर लाकर के जो है गणेश जी की प्रतिमा की पूजा पाठ करना होगी। यहाँ से फिर एक नगर निगम का जो वाहन है जो यहाँ आकर जो है लग चुका है, तैयार खड़ा है और इस वाहन की मदद से जो है उन प्रतिमाओं को जो है अलग अलग जो विसर्जन नदियां हैं वहाँ पर जो है ले जाया जाएगा और विधिवत रूप से जो है नगर निगम का वाहन है उसके जरिए जो है इन प्रतिमाओं को यहाँ से ले जाया जाएगा विसर्जन के लिए। तो इस तरह की जो तैयारी है वो नगर निगम की है। नगर निगम के जो कर्मचारी हैं, अधिकारी वो पहुंच चुके हैं और व्यवस्थाएं जो है पूरी देख रहे हैं कि किस तरीके से तखत को यहाँ पर लगाना है। जब प्रतिमाएं आएगी तो व्यवस्थित रूप से जो है यहाँ पर वो लोग जो हैं अपनी प्रतिमाओं का विसर्जन कर सकें। और उसके अलावा जो पुलिस की व्यवस्था है वो भी आपको दिखा दें कि किस तरीके से पुलिस बल जो है वो पूरी तरीके से अलर्ट हो चुका है। जहाँ जहाँ भी जो है जुलूस निकलेंगे और उसके अलावा जो भी पॉइंट है वहाँ पर जो है।
वहीं छत्तीसगढ़ की अगर हम बात करें, छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में गणेश विसर्जन को लेकर प्रशासन तैयार है। विसर्जन को लेकर कलेक्टर ने जानकारी दी है। विसर्जन और झांकियां नियम के तहत होंगी, सभी लोग दिशा निर्देश का पालन करें। कलेक्टर ने इस बात के आदेश जारी किए हैं। प्रशासन पूरी तरीके से तैयार है। तो ये बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं। राजधानी रायपुर में भी आज विसर्जन को लेकर प्रशासनिक तैयारियां पूरी हैं। विसर्जन और झांकियां नियम के तहत ही वहां पर पहुंचेंगी और उनका विसर्जन किया जाएगा।
जो नियम तय किए गए हैं उन नियमों के तहत होंगे। मैं सभी रायपुर नगरवासियों से निवेदन करूंगा कि अपने कार्यक्रम आयोजन के साथ दूसरे लोगों के भी उस सुविधा को ध्यान में रखें और जो भी निर्देश हैं उनका पूरा पालन करें। प्रशासन पूरी तरीके से तैयार है। हम पूरी तरीके से कोशिश करेंगे कि सुगमता से सारे कार्यक्रमों का संचालन किया जाए।
तो क्या तैयारियां हैं मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में गणेश विसर्जन की, जानेंगे हमारे संवाददाता अलग अलग क्षेत्रों से हमारे साथ जुड़ गए हैं। भोपाल से हमारे साथ राहुल सिंह राठौड़ हैं, रायपुर से राजेश निषाद हमारे साथ जुड़े हुए हैं, खरगोन से राकेश जायसवाल हैं, रतलाम से चंद्रशेखर सोलंकी हमारे साथ जुड़ गए हैं और मंदसौर से मनीष पुरोहित हमारे साथ हैं। सबसे पहले राहुल आपकी ओर रुख करूंगी और राजधानी भोपाल में कहां कहां आज विसर्जन की तैयारियां हैं, क्या दिशा निर्देश है, बताइएगा।
देखिए, राजधानी भोपाल में 6 अलग अलग घाटों पर खास व्यवस्थाएं की गई है। छोटी प्रतिमा से लेकर बड़ी प्रतिमाएं, देर रात तक ये सिलसिला लगातार जारी रहेगा। आज अनंत चतुर्दशी का पर्व है और बड़े हर्ष उल्लास के साथ जो लोग हैं वो जिस तरह से लोगों ने बप्पा का स्वागत किया, सत्कार किया, अब उसी हर्ष उल्लास के साथ बप्पा की विदाई कर रहे हैं। देखिए, नाच रहे हैं, गा रहे हैं और मस्ती में झूम रहे हैं। ये राजधानी भोपाल की खास तस्वीरें हैं और लोग जो है बड़ी संख्या में यहाँ पर पहुंचे हुए। खटलापुर घाट पर इस वक्त मैं मौजूद हूँ और यहाँ पर देखिए प्रशासन की जो व्यवस्था है उसकी अगर बात करें तो यहाँ पर एक छोटा कुंड अलग से बनाया गया जिसमें छोटी प्रतिमाओं को विसर्जित किया जा रहा है। इसके अलावा अगर बड़ी प्रतिमाओं की बात करें तो बड़ी प्रतिमाओं के लिए एक आपको क्रेन दिख जाएगी। यहाँ पर बड़ी प्रतिमाओं को लाया जाएगा, उस क्रेन में बांधकर यहाँ पर जो SDRF की और पुलिस जवान की जो टीम है वो इस क्रेन के माध्यम से बड़े इस तालाब में प्रतिमाओं को विसर्जित करेगी। देखिए, एसडीआरएफ के जो जवान है, 15-15 जवान जो है अलग अलग शिफ्टों में यहाँ पर।
ठीक है, निश्चित रूप से, और ये जरूरी इसलिए हो जाता है ताकि किसी तरह की कोई हादसे ना हो। मैं लौटूंगी राहुल आपके पास। रायपुर से राजेश निषाद हमारे साथ बने हुए हैं। राजेश, आज रायपुर में क्या तैयारियां दिखाइएगा?
बिल्कुल प्रेरणा, देखिए दो महत्वपूर्ण चीज मैं बताना चाहूंगा हमारे तमाम दर्शकों को, क्योंकि आज से बप्पा का विसर्जन शुरू हो चुका है जो 23 सितंबर तक जारी रहेगा। देखिए महादेव घाट स्थित एक बड़ा सा कुंड रायपुर नगर निगम और जिला प्रशासन की ओर से तैयार किया गया है, जिसपे तमाम जो मूर्तियां हैं उनका विसर्जन किया जाएगा। और इस विसर्जन को लेकर के खास तैयारी जिला प्रशासन की ओर से की गई है, जिसके तहत 10 जो पंडित हैं वो संस्कृत महाविद्यालय से बुलाए गए हैं, जो वहां पे कुंड के पास मंत्रोच्चारण करते हुए भी नजर आएंगे। इसके अलावा तमाम जो जोन के जो अफसर हैं, करीब 20 ऐसे अधिकारी हैं जिनकी ड्यूटी वहां पे तैनात की गई है, जो लगातार 23 तारीख तक वहां तैनात रहेंगे। इसके अलावा मैं सुरक्षा के लिहाज से मैं बात करूं तो देखिए सुरक्षा के लिहाज से भी चप्पे चप्पे पे जवानों की तैनाती की गई है। जिस दिन झांकी रहेगा उस दिन 1000 जवानों की तैनाती की जाएगी। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण चीज स्पेशल 30 यानी स्पेशल 30 जवान जो क्राइम ब्रांच के हैं वो भी तैनात रहेंगे, जो सीधे तौर पे जो गुंडे बदमाश हैं, जो अक्सर देखने को मिलता है झांकी के दौरान असामाजिक तत्वों के द्वारा कई बड़ी घटनाओं को अंजाम दिया जाता है, उनके ऊपर नजर बना के रखेंगे।
बिल्कुल,
इसके अलावा आसमान से भी तीसरी आंख की भी जिद में तमाम जो बदमाश हैं वो रहेंगे। सीधे तौर पे ड्रोन की भी व्यवस्था झांकी के दिन की गई है। फिलहाल आज से जो बप्पा का विसर्जन का जो सिलसिला है वो शुरू हो चुका है।
ठीक है, निश्चित रूप से आज से ये सिलसिला शुरू होगा।
इसके अलावा नगर निगम क्षेत्र के
गणेश विसर्जन को लेकर पुलिस प्रशासन अलर्ट है। जुलूस के दौरान ट्रैफिक डाइवर्टेड रहेगा। भोपाल में 6 घाटों पर विसर्जन की तैयारी है। वहीं उज्जैन के घाटों पर भी आज विसर्जन की पूरी तैयारी कर ली गई है। अधिकारियों ने विसर्जन स्थलों का निरीक्षण किया है। संवेदनशील इलाकों में ड्रोन से निगरानी रखी जा रही है। वहीं घाटों पर गोताखोर और तैराक दल की तैनाती भी की गई है। तो ज्यादा भीड़ जमा ना हो घाटों पर, इसलिए बारी बारी से सभी को विसर्जन करने का मौका दिया जाएगा। घाटों पर इसीलिए विशेष तैनाती भी की गई है तैराक दल की, गोताखोरों की, ताकि कोई हादसा ना हो सके। ट्रैफिक डाइवर्टेड रहेगा और ये सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है शहरवासियों के लिए जानना कि उनके कौन से ऐसे रूट हैं जो कि आज बंद रहेंगे, क्योंकि गणेश विसर्जन की ये तैयारियां हैं और कई झांकियां आज गुजरेंगी शहर भर से, इसलिए ट्रैफिक डाइवर्जन का भी फैसला प्रशासन की ओर से लिया गया है। तो अधिकारियों ने विसर्जन स्थलों का निरीक्षण भी किया है कि वहां पर किस तरह की विशेष तैयारियां हैं। चाहे बात मध्य प्रदेश की करें, छत्तीसगढ़ की करें, दोनों ही राज्यों में आज विशेष रूप से तैयारियां देखने मिल रही हैं गणेश विसर्जन को लेकर और पुलिस भी अलर्ट नजर आ रही है। आज अतिरिक्त पुलिस बल की तैनाती भी शहर में अलग अलग क्षेत्रों में की गई है। खासतौर पर जहां से ये झांकियां गुजरेंगी वहां पर पुलिस फोर्स की तैनाती अच्छी खासी की गई है। और जो तालाब हैं शहर के उनको विशेष निगरानी वहां पर रखी जा रही है पुलिस की ओर से और गोताखोर की तैनाती वहां पर की गई है, तैराक दल की तैनाती है वहां पर, ताकि अगर भीड़ भगदड़ के चलते कोई हालात बिगड़ते हैं तो जल्द से जल्द उस स्थिति को कंट्रोल में किया जा सके। और ज़्यादा जानकारी लेंगे हमारे संवाददाता अलग अलग क्षेत्रों से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राहुल हमारे साथ भोपाल से हैं, इसी के साथ राजेश निषाद हमारे साथ रायपुर से हैं, शिवमोहन हमारे साथ इंदौर से जुड़े हुए हैं, इसी के साथ मंदसौर से मनीष पुरोहित हैं हमारे साथ। शिवमोहन, सबसे पहले आपकी ओर रुख करूंगी, इंदौर में आज कहां कहां पर तैयारियां की गई हैं गणेश विसर्जन की, दिखाइएगा।
PMY शहरी लाभार्थियों।
अलग ही माहौल यहाँ पर देखने को मिलता है और आज जो है ऐतिहासिक झांकियों का कारवां निकलने वाला है, जिसको 100 वर्ष से ज्यादा हो चुके हैं। ये जो कारवां है वह खजाना गणेश मंदिर की झांकी के साथ शुरू होगा। लगभग 10 संस्थाओं ने बड़ी बड़ी झांकियों का निर्माण किया गया है, जिसको लेकर पुलिस की चाक चौबंद व्यवस्था पूरी तरह से कर दी गई है। कुछ दिनों पहले जो बीच में रोड़े बन रहे घरों और पुराने घरों को भी नगर निगम ने ढा दिया था कि जिसकी वजह से आज जो कारवां निकलेगा उसको कहीं से कहीं तक कोई भी परेशानी ना हो। पूरे शहर में पुलिस के प्रॉपर बंदोबस्त यहाँ पर कर दी गए हैं। समस्त जगह पर पुलिस की मुस्तैदी कर दी गई है। अलग से भी पुलिस फोर्सों को लाकर यहाँ पर तैनात कर दिया गया है। सिर्फ कोशिश एक ही है कि जो पूरा आज का जो कार्यक्रम है, जो आज की झांकियों का कारवां निकलना है, वह शांतिपूर्वक निकले। इसके साथ ही जो है नशेड़ियों पर खास तौर पर आज व्यवस्था नजर रखी जाएगी।
ठीक है, निश्चित रूप से, और ये तैयारियां विशेष है। मैं लौट रही हूँ शिवमोहन आपके पास। मंदसौर से मनीष पुरोहित हमारे संवाददाता हमारे साथ बने हुए हैं। मनीष, मंदसौर में आज क्या विशेष तस्वीरें होंगी और सुरक्षा के लिहाज से क्या तैयारियां हैं, बताइएगा।
और उसके बाद पुलिस प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोड है। पुलिस प्रशासन की सूझबूझ से पूरी तरह से स्थितियां कंट्रोल में है और आज प्रशासन ने फ्लैग मार्च भी निकाला है और जो सामान्य तौर पर बाजार भी खुले हुए हैं और जितने धार्मिक कार्यक्रम हैं सब अपने जो निर्धारित कार्यक्रम है उसके अनुसार होंगे, निर्धारित समय के अनुसार होंगे। जो गणेश विसर्जन है उसके लिए भी विशेष यहाँ पर इंतजामात किए गए हैं। जिन स्थानों पर गणेश विसर्जन किया जाता है वहां पर नगर पालिका की तरफ से विशेष दल लगाए गए हैं ताकि किसी भी तरह के कोई घटनाक्रम ना हो।
जी।
गोताखोरों की नियुक्ति की गई है और यहाँ पूरी तरह से गणेश उत्सव को लेकर लोगों में उत्साह दिखाई दे रहा है। जी।
बिल्कुल, और ये जरूरी भी है क्योंकि आज बप्पा की विदाई है। मैं लौट रही हूँ मनीष आपके पास। रतलाम से चंद्रशेखर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। चंद्रशेखर, रतलाम में आज कहाँ कहाँ विसर्जन किया जाएगा?
जी बिल्कुल, रतलाम में जो 3 तालाब हैं उनके घाट पर जो है ये विसर्जन की जो व्यवस्था नगर निगम प्रशासन ने की है और वो किस तरह की व्यवस्था है वो भी हम आपको दिखाते हैं कि जैसे ये कालिका माता का जो तालाब है, यहाँ पर देखिए आप किस तरह से गणेश प्रतिमाएं आने लगी हैं। ये तखत जो है ये लगा दिए गए हैं, जो प्रतिमाएं हैं वो तालाब के अंदर जो है विसर्जित नहीं की जाएगी। जो लोग आ रहे हैं वो देखिए किस तरीके से यहाँ पर प्रतिमा लेकर के आ रहे हैं, पूजा आरती कर रहे हैं अपने विसर्जन के लिए, लेकिन प्रतिमाएं यहीं रहेगी। इसके बाद जो है नगर निगम की जो व्यवस्था है वो ये रहेगी कि ये जो वाहन खड़े हैं यहाँ पर बड़े बड़े ट्रक और जो मैजिक वाहन है, इनके जरिए जो है इन प्रतिमाओं को जो है ऐसी जगह ले जाया जाएगा जहाँ गहरा पानी है और वहां पर ले जाकर जो है इनका विसर्जन किया जाएगा। इसके अलावा जो पुलिस की व्यवस्था है वो भी आपको दिखा दें कि पुलिस जो है पूरी तरीके से पूरे शहर के साथ जो है लगी हुई है और जो यहाँ पर जो मौके पर देखिए पुलिस की जो व्यवस्था है वो भी तैनात है।
जी
तो इस तरीके से पूरे शहर की व्यवस्था है, नगर निगम के कर्मचारी मौके पर हैं, तखत पूरे लगा दिए गए हैं। तो विसर्जन जो है 3 तालाब है रतलाम के, जो गढ़ कैलाश का तालाब है, उसके अलावा जो हनुमान ताल है और जो रतलाम का।
निश्चित रूप से तो पुलिस प्रशासन की भी खास तैयारियां हैं, बैरिकेड्स लगाए गए हैं पुलिस ने। और बहुत शुक्रिया आप सभी का तमाम तस्वीरें और जानकारी हमसे साझा करने के लिए। तो आज गणेश विसर्जन को लेकर विशेष तैयारियां देखने मिल रही हैं। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ दोनों ही राज्यों की तस्वीरें हमने आपको दिखाई। इसी के साथ फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। रुक रहे हैं एक ब्रेक के लिए।